दोस्तों gtl infra की बात करें तो स्टॉक के अंदर फिर से जो गिरावट हुई थी वो थम गई है और आज अपर सर्किट भी नहीं लगा, न लोअर सर्किट लगा। इससे एक बात तो समझ में आ रही है कि स्टॉक अब वो ऑपरेटर के हाथ से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अब आने वाले समय एक नॉर्मल ट्रेडिंग होने की संभावना दिख रही है। आज ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ, काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे बिकवाली और ख़रीदारी का दौर चला। अब यहाँ पे कुछ बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है टेलीकॉम सेक्टर के लिए, जिसको इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। क्या gtl infra में इस समय हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? ये एक छोटा सा पेनी स्टॉक है जिसने वैसे तो लीडर काफ़ी शानदार रिटर्न दिया पिछले दो चार सालों में, क्योंकि 20 पैसे के आसपास स्टॉक था, इस समय तीन रुपये के आसपास, तो कह ही सकते हैं कि ज़बरदस्त रिटर्न दे चुका है। लेकिन क्या ऐसा ही रिटर्न आगे भी देगा? क्योंकि एक समय ये स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हुआ करता था, क्या फिर से उस लेवल तक जा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले gtl infra के कारोबार की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत निगेटिव हुई 2.92 पर, क्लोजिंग थी फ्राइडे की 2.96 के आसपास। कमजोरी के साथ शुरुआत हुई, 2.86 का लो बना, यानी स्टॉक नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया। लेकिन वहाँ से एक अच्छी खासी खरीदारी लौट के आई और 3.10 का इसने हाई बना दिया, यानी दोनों तरफ का माहौल बना, तेजी भी और मंदी भी। और अंत में 2.99 के आसपास क्लोजिंग रही 1.01% की तेजी के साथ। वॉल्यूम ज़बरदस्त है, पिछले एक महीने पहले इसका 40 करोड़ का वॉल्यूम था, 19 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 74 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, सामने 27 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई। फ्राइडे को 130 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ, 45 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज भी 69 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर वन पे था gtl infra. इससे एक बात तो समझ में आ रही है कि जम के खरीदारी और बिकवाली हो रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो लगातार लोअर सर्किट लग रहे थे पिछले कई दिनों से, लगभग 8-9 लोअर सर्किट लगे। उसके बाद 22 तारीख को वो लोअर सर्किट का दौर थमा। उसके बाद देखें तो 4 दिन तक इसमें अपर सर्किट लगे। 25 तारीख को वो दौर भी थमा और फिर 26 तारीख को फ्राइडे को इसमें गिरावट हुई थी। आज इसमें फिर से पॉजिटिव क्लोजिंग हुए। इसका मतलब यह है कि वो अपर सर्किट और लोअर सर्किट का दौर अभी फ़िलहाल थमता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी इसमें एक नॉर्मल ट्रेडिंग होगी। तो एक तरह से इसके लिए अच्छी बात ही है। लोग ज़्यादा करके फंस जाते हैं लोअर सर्किट और अपर सर्किट के फेर में, क्योंकि वो पूरी तरह से ऑपरेटर के हाथ में होता है, उसको जैसे चाहे वो घुमाते हैं। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग इसमें भ्रमित होकर इसमें निवेश इसलिए करते हैं कि एलआईसी और बहुत सारी बैंकों ने भारी निवेश किया है और यही लगातार बताया जाता है कि इसमें एलआईसी का अच्छा खासा निवेश है, इसमें बैंकों ने भारी निवेश किया है। तो देख सकते हो कि एलआईसी की यहाँ पे 3.33% की हिस्सेदारी है।
और एलआईसी के अलावा कुछ और सरकारी बैंक और निजी बैंकों ने निवेश किया, और जिसमें यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बारह प्रतिशत के ऊपर की होल्डिंग है, करीब twelve point zero seven percent. Central bank of India की यहाँ पे seven point three six percent की होल्डिंग है। बैंक ऑफ बड़ौदा की five point six eight percent की होल्डिंग है। इंडियन ओवरसीज बैंक ने यहाँ पे five point two three percent की होल्डिंग ली हुई है। केनरा बैंक की यहाँ पे four point zero five percent की हिस्सेदारी है और आईसीआईसीआई बैंक की three point three three percent की हिस्सेदारी है। तो इससे भ्रमित होकर लोग खरीदारी की तरफ दौड़ते कि इसमें अच्छे अच्छे बैंकों ने निवेश किया हुआ है, एलआईसी ने किया है, तो क्यों ना हम भी करें। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, ये लोग जो यहाँ पे बड़ी होल्डिंग लेके बैठे हुए हैं, इन्होंने अपने डूबते पैसे को वसूल करने के लिए इसमें इक्विटी ली हुई है, क्योंकि कंपनी उनके कर्ज को चुका नहीं पा रही थी और बैंकों से जो कर्ज लिया था उसके बदले में उनको इक्विटी दी गई है और इसीलिए यहाँ पे निवेशक बन के ये बने हुए हैं। और जब प्राइस बढ़ेगी तब यहाँ पे निकलने की कोशिश करेंगे। अभी तो फिलहाल उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो ये बात आप क्लियरली समझ लें, इसमें किसी ने भी पैसे कमाने के लिए निवेश नहीं किया, बल्कि अपने डूबते पैसे के बदले में यहाँ पे इक्विटी ली है और जो भी अभी काफ़ी नीचे है। अब जो बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, इंडिया बहुत जल्द सिक्स जी टेक्नोलॉजी को शुरू करने जा रहा है। अब आप देखो कि धीरे धीरे फाइव जी रोल आउट हो रहा है सिक्स जी की तरफ इंडिया, और इस बार इंडिया सिक्स जी टेक्नोलॉजी में वर्ल्ड के आगे निकलना चाहता है। तो इसकी शुरुआत हो चुकी है, इसकी प्लानिंग शुरू हो चुकी है और यहाँ पे रिसर्च टीम भी तैयार हो चुकी है। तो इस बार देख तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है सिक्स जी टेक्नोलॉजी के लिए, जिससे एक मजबूत और उम्दा नई टेक्नोलॉजी मिल पाए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस बार बड़ा रोल होगा सिक्स जी नेटवर्क के लिए। पिछले कुछ सालों में फाइव जी टेक्नोलॉजी को तेज़ी से बढ़ाया गया है और आप देख सकते हो कि लगभग अब सब जगह पे फाइव जी शुरू हो गई है, स्पेशली जियो और एयरटेल की तरफ से। वोडाफोन अभी पिछड़ा हुआ है, आने वाले समय वो भी अपनी फाइव जी सर्विस शुरू कर देंगे। अब बी एस एन एल तो फोर जी में भी पिछड़ा हुआ है, बी एस एन एल अब फोर जी की तैयारी की है, वो जल्दी ही फोर जी सर्विस पूरे इंडिया में शुरू करेंगे, उसके बाद में फाइव जी की प्लानिंग करेंगे, लेकिन इंडिया सिक्स जी के लिए तैयार हो चुका है। तो अब देख लो कि इस समय टेलीकॉम टावर की डिमांड बढ़ती हुई दिखाई देगी। अब जितनी फाइव जी सर्विस जहाँ पे बाकी है वहाँ पर भी उसको इंस्टॉल करना है और ऐसे में आने वाले समय संभावना पॉजिटिव बन रही है। सबसे जो बड़ी बात है कि इस बार जो सिक्स जी टेक्नोलॉजी होगी वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस और लेटेस्ट वर्जन की होगी, जो फाइव जी से कई जो गुना ज़्यादा स्पीड भी देगी और साथ में उसमें बहुत सारे नए फीचर ऐड किए जाएंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। तो यहाँ पे सिक्स जी टेक्नोलॉजी जो कमर्शियल लॉन्चिंग है वो आने वाले दो हज़ार उनतीस तीस तक होने की संभावना दिख रही है, जिस तरह से अब शुरुआत हुई है, टेस्टिंग की शुरुआत हुई है। तो लास्ट मनी मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की तरफ से भारत सिक्स जी अलायंस के लिए इन्होंने एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की है सिक्स जी आई ए के साथ में यूरोप, और, और देख सकते हो कि दोनों मिलके इस नई टेक्नोलॉजी के लिए टेस्टिंग शुरू करेंगे। और ये देखो एम ओ यू के माध्यम से इंडिया के अंदर आने वाले समय एक मजबूत सिक्स जी सर्विस शुरू करने की तरफ संभावना को तलाशा जाएगा, किस तरह से किस टेक्नोलॉजी के माध्यम से सिक्स जी को लाया जाए। तो इंडिया ग्लोबल प्लेयर के माध्यम से मिल के पार्टनरशिप करके इंडिया में जल्द से जल्द सिक्स जी टेक्नोलॉजी लाना चाहते हैं।
तो यहाँ पे फाइनेंशियल 2025-26 तक इसकी शुरुआत हो सकती है, जो फर्स्ट सेट में अब धीरे धीरे आप देखें रोल आउट होते हुए दिखाई देगी और 2028-29 तक ये सर्विस लोगों के लिए शुरू हो जाएगी। यानी आने वाले दो तीन साल में इस सर्विस के ऊपर काम होगा और जल्दी ये आप देखें तो आपके सामने सिक्स जी होगी। टू जी से शुरुआत हुई, टू जी के बाद three G, four G, five G और सिक्स जी। ये आप देख तो इंडिया ने बहुत कुछ अचीव किया इसके दौरान। टू जी में आपको पता नॉर्मल कीपैड फ़ोन थे, थ्री जी आया तब फ़ोन में आप देखो इंटरनेट वाले टच स्क्रीन फ़ोन आ गए और फोर जी में स्मार्टफोन आ गए और फाइव जी आते आते अब देखें तो एक उम्दा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के फ़ोन लोगों के पास आ गए। इसी तरह से लगातार टेक्नोलॉजी में बदलाव हो रहा है। तो कुल मिला के अपॉर्चुनिटी सेक्टर के लिए बहुत है और सरकार ने इसके लिए कमर कस ली है। एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन यानी डॉट की तरफ से। देखें यहाँ पे कोशिश की जा रही है क्लासिफिकेशन करने की जो इक्विपमेंट में जो बन रहे हैं, तो यहाँ पे इंडिया के अंदर कौन से इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग हो रहे हैं उनको ट्रेडमार्क दिया जाए, उनके ऊपर कस्टम ड्यूटी में बेनिफिट किस तरह से मिले, उस सबको लेकर यहाँ पे अब एक तैयारी की जा रही है, एक रोड मैप तैयार किया जा रहा है। तो यहाँ पे इंडिया टेलीकॉम सेक्टर में इंपोर्ट को लेकर और एक्सपोर्ट को लेकर अब बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। कुछ मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे प्रोडक्ट करके उसको एक्सपोर्ट किस तरह से करना उसकी तैयारी की जा रही है। तो यहाँ पे देखो कि जो इंडिया में ही जो आप देख सकते हो कि जो टेलीकॉम इक्विपमेंट अगर मैन्युफैक्चरिंग करेंगे उसको पीएलआई स्कीम का बेनिफिट भी सरकार देने की तैयारी कर रही है। ऐसे में आने वाले समय बहुत सारा यहाँ पे निवेश आने की संभावना बनेगी और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए भी सरकार ने रास्ते खोल दिए। तो आने वाले समय टेलीकॉम सेक्टर में एक बड़ा रिवॉल्यूशन आने की तैयारी हो रही है। ऐसे में आप समझ सकते हो इस सेक्टर की संबंधित कंपनियों को बेनिफिट होगा, gtl जैसी कंपनी को भी बेनिफिट होगा जो इस समय बहुत सारी प्रॉब्लम से गुजर रही है। एक बार इसकी आज की डील को समझ लेते हैं। तो सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर थ्री पॉइंट वन जीरो की प्राइस से seventy eight lakh ninety six thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो उसके बाद आप देख सकते हो कि नौ बजकर तैंतीस मिनट पर थ्री पॉइंट वन फोर की प्राइस से करीब ट्वेंटी थ्री लाख शेयरों की खरीदारी और हुई। तो नौ बजकर पैंतीस मिनट पर थ्री पॉइंट जीरो एट की प्राइस से fifty four lakh twenty six thousand शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग हुई। उसके बाद नौ बजकर पैंतीस मिनट पर थ्री पॉइंट जीरो नाइन की प्राइस से थ्री करोड़ वन लाख शेयरों की बड़ी एक खरीदारी हुई। तो उसके बाद दस बजकर बाईस मिनट पर थ्री पॉइंट जीरो थ्री के प्राइस से फोर्टी टू लाख शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर दो बजे टू पॉइंट नाइन एट की प्राइस से twenty three lakh twenty seven thousand शेयरों की बड़ी खरीदारी हुई। तो फिर तीन बजकर तेईस मिनट पर थ्री की प्राइस से ट्वेंटी फाइव लाख शेयरों की खरीदारी और हुई। फिर तीन बजकर चौबीस मिनट पर थ्री की प्राइस से फोर्टी फोर लाख शेयरों की खरीदारी और हुई। तो क्लियरली देख सकते हो कि बिकवाली कम रही है और खरीदारी अच्छी हुई है, यानी अब देख सकते हो कि एक फिर तेज़ी की संभावना बन सकती है। लेकिन बहुत ज़्यादा रिस्की है क्योंकि कभी भी ऑपरेटर अपना गेम यहाँ पे शुरू कर देते हैं और ऐसे में रिटेल इन्वेस्टर फंस जाते हैं। इसलिए निवेश करने से बारे में आपको ये सब सोचना चाहिए, उसके बाद में ही इस स्टॉक के अंदर निवेश के बारे में सोचें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.